हमें डायमेंशनल एनालिसिस की ज़रूरत है। मतलब किस unit का क्या dimension है, ये निकालना हमें ज़रूर आना चाहिए। क्यों? क्योंकि सड़क पे चलते चलते कोई भी दूध वाला, सब्जी वाला, ठेले वाला, ऑटो वाला, रिक्शे वाला आपसे पूछ सकता है कि इस दिए गए इक्वेशन में अल्फ़ा और बीटा बताओ। मतलब ये दोनों velocity, acceleration, time, frequency, energy, momentum, इनमें से क्या है? क्यों पूछेगा? क्योंकि हिस्ट्री में बीसी तीन से चार सेंचुरी तक सब ठीक चल रहा था और यहाँ बीसी का फुल फॉर्म बिफोर क्राइस्ट है। जहाँ हिस्ट्री में कुछ लोग पिरामिड्स और कोलोजियम बनाने में बिजी थे, कुछ लोग ऐसे भी थे जिनका काम बस सोचना था। दिन भर ये एक जगह बैठ के बस इमेजिन करते रहते थे और कुछ तो लिखते थे पेपर पे। हम लोगों को पेड़ को पत्थर मारना पड़ता है ताकि फल गिरे उस पे से, लेकिन इनके पास अगर बिना मेहनत के भी फल गिरता है तो ये उसके बारे में भी सोचा करते हैं। इनसे भी पहले ऐसे कोई बुद्धिजीवी थे जिनको हर चीज़ नापने की चुल मची, इंक्लूडिंग लाइट, उसकी इंटेंसिटी, उसकी स्पीड, टेम्परेचर, मास, लंबाई, चौड़ाई, प्याज, लहसुन सब। पर अब पानी एक मीटर लंबा और एक मीटर गर्म तो हो नहीं सकता, इसीलिए हर एक क्वांटिटी के लिए एक अलग unit डिसाइड की गई। पर इन्हें समझ में आया कि ज़्यादातर यूनिट्स जो हैं वो दो तीन unit को मिला के या उनसे ही डिराइव की गई हैं। मतलब इन सारे यूनिट्स के एक ही मम्मी पापा हैं, पर निकले सात। और इन सातों को कहा जाता है बेसिक फिजिकल क्वांटिटीज़ या फंडामेंटल यूनिट्स, जिसमें पहला है mass unit kilogram, symbol KG. दूसरा है length unit metre, symbol M. तीसरा है टाइम unit सेकेंड और सिंबल एस। चौथा है temperature unit kelvin, symbol K। फिर पांचवा है electric current unit ampere, symbol A. छठा है लाइट की इंटेंसिटी जिसको ल्यूमिनस इंटेंसिटी कहते हैं और unit है कैंडेला, सिंड्रेला की बहन, और सिंबल है सी डी। सातवां है मैटर की क्वांटिटी जिसकी unit है मोल, और एक मोल बहुत बड़ा नंबर है भाई। अगर तू एक दर्जन केला मांगे तो तुझे इतने केले मिलेंगे, पर अगर तू एक मोल केला मांगता है तो तुझे इतने केले मिलेंगे। पता नहीं इतने पूरे दुनिया में भी होंगे कि नहीं। ये सारे तो हो गए मम्मी पापा, अब इनके बच्चों की बात करते हैं, मतलब वो यूनिट्स जो इनसे डिराइव की जाती हैं, जिसमें नंबर वन पे है वेलोसिटी। नाम कितना मस्त है ना, वेलोसिटी, सुनने में कितना ज़बरदस्त लगता है, पर ये बीए की डिग्री जैसी है, होना ना होना सब बराबर है। अरे तेरे पास वेलोसिटी है या नहीं ये जानने के लिए भी तुझे अपने बाजू वाले को देखना पड़ेगा। अगर वो तुझे हिलता हुआ लग रहा है तो मतलब तुम दोनों के बीच में वेलोसिटी है, और अगर तू दूसरे बाजू वाले को देखता है जो नहीं हिल रहा है तो उसके हिसाब से तेरे पास वेलोसिटी नहीं है, और तेरे हिसाब से भी उसके पास वेलोसिटी नहीं है। मतलब तेरे पास वेलोसिटी है भी और नहीं भी। ये कोई एब्सोल्यूट चीज़ नहीं है, ये रिलेटिव है दो लोग के बीच में।
पर आज का टॉपिक ये नहीं है, आज का टॉपिक है इसका dimension. unit है इसकी मीटर पर सेकेंड, मीटर मतलब लेंथ, लेंथ के लिए एल, और सेकंड है टाइम, टाइम के लिए है टी। तो इसका dimension हो गया एल बाई टी या लेंथ इनटू टाइम का इन्वर्स। <laughs> कितना आसान है ना। अभी इन्हें एम एल टी को एक स्टैंडर्ड डायमेंशनल फार्मूला बनाना है और जिसमें एम एल टी नहीं भी है उसमें ज़बरदस्ती घुसेड़ना है। अभी इसी में देख लो, इसको एल टी इनवर्स नहीं लिखेंगे, M to the power zero into L T inverse, क्योंकि M to the power zero one हो जाता है और वो एल टी इनवर्स के बराबर ही होगा। लगता है साइंटिस्ट का मानना है कि भले ही हमें एक खोज करने में अपनी पूरी ज़िंदगी लग गई, पर हम तुम्हें भी इसे एक बार में समझने नहीं देंगे। ऐसा ही होता है एक्सेलरेशन, जिसकी unit है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, इसका dimension है M to the power zero L T to the power minus two. ऐसे वेलोसिटी में मास चिपका दिए, मोमेंटम हो गया और dimension M L T inverse. अगला है फोर्स, फोर्स बराबर माँ, मतलब मास इंटू एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन में मास चिपका दिए, हो गया फोर्स का dimension, यानी M L T square inverse. ऐसे ही pressure, impulse, energy, power, density, angular displacement, इन सारी चीज़ों का dimension निकल सकता है। पर अब ऐसा भी नहीं कि सबका एम एल टी के फॉर्म में ही होता है। अब करंट को ही ले लो, उसको हम एम्पियर में लिखते हैं, मतलब ए। पर इन साइंटिस्ट के चक्कर में हमें भी इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना होता है और m to the power zero, L to the power zero, T to the power zero के बाद ए की आती है बारी कहीं लास्ट में, वो भी इस डब्बे वाले ब्रैकेट के अंदर। इस ब्रैकेट का कोई तो रीज़न है, पर बड़ा फुद्दू सा है, मेन फार्मूला इसके अंदर ही है। देखा कितना आसान है ना, एकदम इजी। पर याद रहे, कई बुड्ढों ने इसके पीछे अपनी जवानी बर्बाद की है और इसका बदला वो तुम्हारी जवानी से लेंगे। कैसे? ये देखो, ये देखो, ये देखो, और भी बहुत हैं, पर घबराने की ज़रूरत नहीं है, ये सब तुम्हें एक ही बार में नहीं याद करना होगा। अभी हम वो देखते हैं जिसे हमें देखने का भी मन नहीं करता। सवाल वही पहले वाला। सबसे पहले देखते हैं sine beta T, sine beta T, cos beta T. ये हैं ट्रिग्नोमेट्री के फंक्शन और इन फंक्शन का बॉस बीटा टी। यहाँ साइन का तो कोई dimension हो ही नहीं सकता क्योंकि वो एक फंक्शन है, जैसे एक्सपोनेंशियल लॉगरिथमिक। और बात करें थीटा मतलब एंगल की, तो वो भी डायमेंशनलेस होता है। एंगल को रेडियस से मल्टीप्लाई करने पे आर्क लेंथ मिलता है, मतलब आर्क लेंथ को रेडियस से डिवाइड करने पे थीटा मिलेगा। आर्क लेंथ और रेडियस दोनों ही लेंथ, लेंथ का dimension L, L by L cut के आ गया वन, मतलब थीटा का कोई dimension ही नहीं। और अब आते हैं अपने साइन बीटा टी पे, जहां एंगल की जगह बीटा टी है, टी यानी टाइम। बीटा टी का यहाँ dimension होना चाहिए ज़ीरो, पर ये क्या, यहाँ तो टाइम आ रहा है, मतलब इसका dimension कुछ ना कुछ तो हो ही जाएगा।
तो इसको कंपनसेट करने के लिए बीटा का dimension टी का इन्वर्स होना पड़ेगा ताकि ये दोनों कैंसिल कर दे एक दूसरे को। यानी बीटा का dimension टी इनवर्स जो है फ्रीक्वेंसी। अब आते हैं अपने अल्फ़ा पर। साइन बीटा टी तो डायमेंशन लेस, यानी फोर्स अपॉन वेलोसिटी का स्क्वायर ही यहाँ dimension डिसाइड करेगा। फोर्स का फॉर्मूला मतलब मास इंटू एक्सेलरेशन, मास का m, acceleration का एल टी स्क्वायर इनवर्स, नीचे वेलोसिटी मतलब एल टी इनवर्स, पर उसका स्क्वायर है तो L square T square inverse. वाह, बहुत सही जा रहे हैं हम लोग, बस एक स्टेप और। यहाँ एक एल से एक एल कट गया और टाइम वाला टर्म पूरा ही कट गया। ऊपर बचा मास का एम और नीचे बचा लेंथ का एल, और अल्फा है हमारा लीनियर मास डेंसिटी। फालतू में इतना एक्साइटमेंट शो कर रहा हूँ, मैं पहले ही जानता था। पर जाते जाते एक आखिरी ज्ञान, जैसे x और x स्क्वायर को मल्टीप्लाई डिवाइड तो कर सकते हो पर ऐड या सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते, वैसे ही अलग अलग dimension जैसे वेलोसिटी और एक्सेलरेशन, इसको मल्टीप्लाई डिवाइड तो कर सकते हैं लेकिन ऐड या सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते हैं। ऐड या सब्ट्रैक्ट करने के लिए दोनों का dimension सेम होना चाहिए। कभी किया हो तो माफ़ी मांग लो, नहीं तो नर्क में जाके न्यूटन के बालों वाले झाड़ू से कुटाई होगी।